हेलो दोस्तों, हमारे चैनल AYURVEDIC TIPS में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिर दर्द के लिए एक आयुर्वेदिक प्रयोग बताने जा रहा हूँ। प्रयोग को बताने से पहले दोस्तों मैं आप सभी से गुजारिश करना चाहूँगा कि यदि आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आज ही से सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं उस आयुर्वेदिक प्रयोग के बारे में। दोस्तों, सिर दर्द व्यक्ति को मानसिक रूप से हर समय परेशान करता है, उसका मन किसी भी काम में नहीं लगता है। इसके साथ ही में दोस्तों, सिर हमेशा भारी भारी सा रहता है और वो हर समय या तो सिर को पकड़ कर बैठा रहता है या फिर सिर को बांध कर रखता है। तो दोस्तों, आज मैं आपको सिर दर्द से मुक्ति पाने के लिए एक आयुर्वेदिक उपाय बताने जा रहा हूँ, जिसको अपनाकर आप सिर दर्द से मुक्ति पा सकते हो। तो दोस्तों, इसके लिए आपको चाहिए भीगा हुआ चूना और नौसादर। तो दोस्तों, सबसे पहले आप एक छोटी सी शीशी ले लें और अब इसमें आप भीगा हुआ चूना तीन ग्राम ले लीजिए, इसके अंदर डाल लीजिए और बारीक पिसा हुआ नौशादर भी तीन ग्राम ले लीजिए। तो दोस्तों, अब इस शीशी को आप ढक्कन के साथ अच्छी तरह से बंद कर दें, क्योंकि खुली रहने पर औषधि काम नहीं करेगी। तो दोस्तों, इसलिए ढक्कन बंद करके करने के बाद आप इसे अच्छी तरह से हिलाएं, अच्छी तरह से हिलाएं और फिर ढक्कन खोलकर नाक के दोनों नथुनों से दो-दो घंटे बाद सूंघते रहें। सूंघने के बाद दोस्तों फिर से आप इसे अच्छी तरह से, जो इसका ढक्कन है उसके साथ इसे इसको आप बंद कर दीजिए, इसे कभी भी खुली ना रखें। तो दोस्तों, खुली रखने से क्या होगा, जो दवा है, जो औषधि है, उसका असर कम हो जाता है, इससे आपको लाभ नहीं होगा। तो इसका आप विशेष रूप से ध्यान रखें। तो दोस्तों, बहुत ही सरल है और आप इसको आराम से घर पर ही आजमा सकते हो। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you.